नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो आज की इस वीडियो में हम Jharkhand Board 30 सितंबर को होने वाले अर्धवार्षिक परीक्षा यानी कि SA 1 के लिए class 8 के Science यानी कि विज्ञान पेपर के लिए कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखने जा रहे हैं। सारे के सारे सवाल पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यही सवाल आपको डायरेक्ट 30 सितंबर को देखने को मिलेगा, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए और सभी दोस्तों में भी शेयर कीजिए। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सारे के सारे सवाल पेपर के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यही सवाल आपको डायरेक्ट 30 सितंबर को एग्जाम पेपर में देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है कि जीव की सूक्ष्मतम मूलभूत संरचनात्मक इकाई है अंग, कोशिका, ऊतक, शरीर। देखिए, कोशिका सभी जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी में दिया है कोशिका, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है कि जीवन का भौतिक आधार क्या है? जीव द्रव्य, कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य या इनमें सभी। जीवन का भौतिक आधार हो जाएगा आपका जीव द्रव्य, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। देखिए याद रखना, कोशिका की खोज किसने की थी, एग्जाम में पूछा जा सकता है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने, ठीक है, और ये 1665 ईस्वी में की गई थी। ये भी आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट जो सवाल है हमारा कि एक कोशिकीय जीव है, एक कोशिकीय जीव है मक्खी, केंचुआ, तितली या अमीबा। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, अमीबा जो है एक कोशिकीय जीव है। नेक्स्ट सवाल है कि सबसे छोटी एक कोशिकीय जीव कौन सा है? सबसे छोटी एक कोशिकीय जीव है माइकोप्लाज्मा। याद रखना, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी एक कोशिकीय जीव है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट सवाल है कि निम्न में से एक कोशिकीय जीव नहीं है, पैरामेशियम, अमीबा, यूग्लिना, चींटी। तो पैरामेशियम, अमीबा और यूग्लिना ये तीनों जो है एक कोशिकीय जीव है, बट चींटी जो है बहुकोशिकीय जीव है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा, चींटी जो है एक कोशिकीय जीव नहीं है। नेक्स्ट जो सवाल है कि केंद्रक में कौन सा द्रव्य पाया जाता है? केंद्रक में कौन सा द्रव्य पाया जाता है? केंद्रक द्रव्य, केंद्रिका द्रव्य या कोशिका द्रव्य या राजधानी। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कोशिका द्रव्य। नेक्स्ट जो सवाल है कि जंतु कोशिका में क्या अनुपस्थित होता है? कोशिका झिल्ली, केंद्रक, कोशिका भित्ति या जीव द्रव्य। देखिए जंतु कोशिका में, जंतु कोशिका में कोशिका झिल्ली, केंद्रक और जीव द्रव्य तीनों उपस्थित होते हैं, बट कोशिका भित्ति नहीं, ठीक है। कोशिका भित्ति जो है पादप कोशिका में पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि धातुओं के गलनांक और क्वथनांक प्राय होते हैं, गलनांक और क्वथनांक होते हैं प्राय उच्च, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा, उच्च हो जाएगा सही उत्तर। धातुएं सामान्यतः किस रंग की होती है? तो याद रखना भूरा रंग, ठीक है। धातुएं सामान्यतः भूरे रंग के होते हैं, ऑप्शन डी सही होगा। <clears throat> नेक्स्ट सवाल कि निम्न में से कौन सा गुण धातुओं का नहीं है? धातुओं में चमक होती है, चालकता होती है और तन्यता भी होती है, लेकिन भंगुरता नहीं। धातुएं कठोर होती है, ये टूटता नहीं है, ठीक है, तो ऑप्शन सी सही होगा। कॉपर सल्फेट का रंग कैसा होता है? कॉपर सल्फेट का रंग होता है नीला, याद रखना कॉपर सल्फेट का रंग होता है नीला। नेक्स्ट सवाल है कि इनमें से कौन से धातु के कौन कौन से गुण है? निम्न में से धातु के कौन कौन से गुण है? धातुएं चमकीली होती है, ठीक है, कठोर और ध्वनिक, ये सभी होते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है कि कौन सी अधातु कमरे के ताप पर भी वायु के साथ अभिक्रिया करती है? तो याद रखना है श्वेत फास्फोरस, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। वह कौन सा अधातु है जो विद्युत का सुचालक है? जो विद्युत का सुचालक है। देखिए अधातुएं विद्युत की कुचालक होती है, ठीक है, लेकिन ग्रेफाइट एकमात्र ऐसा अधातु है जिससे विद्युत प्रभावित होती है, तो यहाँ पर ग्रेफाइट आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल, निम्न में से कौन सा एल्गी एक कोशिकीय होता है? तो याद रखना है क्लेमाडोमोनस, ठीक है, क्लेमाडोमोनस ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। मलेरिया रोग किस जीव के काटने से होता है? मकड़ी, मच्छर या मधुमक्खी? तो मच्छर काटने से होता है, ठीक है, मलेरिया रोग मच्छर काटने से होता है। मच्छर का नाम है मादा एनोफिलीज मच्छर। नेक्स्ट सवाल है कि मलेरिया परजीवी का वाहक है। मलेरिया परजीवी का वाहक है मादा एनोफिलीज मच्छर, ये मच्छर काटने से मलेरिया होता है। नेक्स्ट सवाल है मलेरिया रोग का कारण प्रोटोजोआ, बीजाणु, जीवाणु या कवक? तो मलेरिया रोग का कारण है प्रोटोजोआ, ठीक है, प्रोटोजोआ जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए और सभी दोस्तों में भी शेयर कीजिए, ठीक है, और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ जाइए, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रोग है? कौन जीवाणु जनित रोग है? चेचक, रेबीज, क्षय रोग या खसरा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा क्षय रोग हो जाएगा, क्षय रोग जीवाणु जनित रोग है। निम्न में से किस पौधे के पत्तों के रस का उपयोग मलेरिया और डेंगू के उपचार में किया जाता है? तो गिलोय का पत्ता, ठीक है, गिलोय आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि खाद्य पदार्थ को संरक्षित करने के लिए लोहे के डिब्बे पर किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? टीन का, जिंक का, एल्यूमिनियम का या लोहा का? खाद्य पदार्थ को संरक्षित करने के लिए लोहे के डिब्बे पर टीन, ठीक है, टीन का जो है विद्युत लेपन किया जाता है, तो ऑप्शन ए सही होगा। साइकिल के हैंडल तथा पहियों रिम को, पहियों के रिम को चमकदार बनाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? साइकिल के हैंडल तथा पहियों के रिम को चमकदार बनाने के लिए क्रोमियम, क्रोमियम का विद्युत लेपन किया जाता है, याद रखना ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ विद्युत का हीन चालक है? आसुत जल, नींबू पानी, सिरका या साबुत, अ, साबुन पानी। तो यहाँ पर आसुत जल जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, हीन चालक है। निम्नलिखित में कौन विद्युत का चालक नहीं है? तांबा, लोहा, प्लास्टिक या ग्रेफाइट। विद्युत का चालक नहीं है, यहाँ पर प्लास्टिक हो जाएगा, प्लास्टिक जो है विद्युत का चालक नहीं है। इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को कहते हैं विद्युत धारा। इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को क्या कहते हैं? विद्युत धारा आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि पानी में हाइड्रोजन, पानी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात होता है दो अनुपात एक, याद रखना दो अनुपात एक, ठीक है, दो अनुपात एक, यहाँ पर दो है और यहाँ पर एक है, ठीक है। एच टू ओ पानी। ट्रैफिक, ट्रैफिक सिग्नल लाइट में किसका प्रयोग किया जाता है? ट्रैफिक सिग्नल लाइट में किसका प्रयोग किया जाता है? तो एलईडी का, ठीक है, एलईडी का प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी का यूज किया जाता है। एलईडी के साथ जो तारें जुड़ी होती है उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं लीड्स। क्या कहते हैं? लीड्स कहते हैं। कौन विद्युत धारा के प्रभावित होने पर भी दीप्त होता है? तो एलईडी, ठीक है। कौन विद्युत धारा के प्रभावित होने पर भी दीप्त होता है? तो एलईडी बल्ब, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है, जब चालक विद्युत विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तब विलयन के रंग में परिवर्तन होता है, यह संकेत करता है विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का, ठीक है, विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि निम्नांकित में सबसे छोटी कोशिका, तो सबसे छोटी कोशिका यहाँ पर कौन सा है? माइकोप्लाज्मा है या अमीबा है या श्वेत रक्त कणिका है या लाल रक्त कणिका। इस क्वेश्चन का आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी के लिए है, कमेंट बॉक्स में इसका जवाब सभी को देना है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को, ठीक है, पावर हाउस जो है कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को, कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया आपका सही उत्तर हो जाएगा। पादप कोशिका का सबसे बाहरी आवरण होता है कोशिका भित्ति, ठीक है। पादप कोशिका का जो सबसे बाहरी आवरण होता है इसे कहते हैं कोशिका भित्ति, ठीक है। और जंतु, जंतु कोशिका के जो बाहरी आवरण होता है उसे कह-, कहते हैं कोशिका झिल्ली। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि प्रोटीन का निर्माण का संश्लेषण होता है, तो यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा आपका सही उत्तर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सॉरी माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा, यहाँ पर राइबो राइबोसोम हो जाएगा, राइबोसोम आपका सही उत्तर हो जाएगा। प्रोटीन का निर्माण का संश्लेषण होता है, राइबोसोम यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। कोशिकाओं की आकृति कैसी होती है? गोलाकार, बहुभुजाकार, अंडाकार, इनमें सभी, तो इनमें सभी जो है सही उत्तर हो जाएगा। कोशिका कितने प्रकार की होती है? कोशिका जो है दो प्रकार की होती है, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है कि सामान्यतः पत्ती के किस परत पर स्टोमाटा पाया जाता है? ऊपरी परत, निचली, दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ पर निचली परत पर, ठीक है, निचली परत आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट जो सवाल है कि निम्न में से किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है? सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिएगा और सभी दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है कि निम्न में से किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है? ताराकाय को, क्रोमोसोम, लाइबोज लाइसोसोम या माइटोकॉन्ड्रिया को? तो यहाँ पर लाइसोसोम जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि पादप कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? रसोई घर जो है हरित लवक को कहा जाता है, हरित लवक आपका सही उत्तर हो जाएगा। लास्ट जो हमारा सवाल है कि कोशिका में कोशिका द्रव्य के बीच खाली संरचना होती है। कोशिका और कोशिका द्रव्य, यहाँ पर जो कोशिका द्रव्य पाया जाता है, इन कोशिका में कोशिका द्रव्य के बीच खाली संरचना होती है जिसे कहते हैं, जिसे कहते हैं रिक्तिका। क्या कहते हैं? रिक्तिका कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, रिक्तिका। तो ये था SA 1 के लिए कुछ वीवीआई ऑब्जेक्टिव का सॉल्यूशन। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।